सो हे गाई सो गाई समय इसे डूब बात करने वाले एलवी शादो और फुकरा इंसान की कार कॉलेक्शन के बारे में और किसके पास कितनी महंगी कार है और किसके पास कितनी ज्यादा कार है उसके बारे में चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो एलवी शायद और फुकुरा इंसान ये बिग बोस में जाने के पहले से ही काफी फेमस थे लेकिन बिग बोस के जाने के बाद जो लोग इनको नहीं जानते थे वो लोग भी अब इनको जानने लग गए और इनके फैन बन चुके हैं और बिग बॉस से बाहर आने के बाद चाहे लवी शादा हो चाहे फुकरा इंसान उन दोनों को फैंस फॉलोईंग भी काफी तेजी से बढ़ी है और इनकी फॉलोवर्स भी हर एक सोशल मेडिया पर काफी तेजी से बढ़ चुके हैं दोस्तों अगर हम लोग बात करें इनकी कार्व कलेक्शन के बारे में तो इन दोनों के पस काफी मेहँगी बहेंगी और काफी सूपर कार्वी है तो किसके पास कौन सी कारे चली में आप लोको यहाँ पर एक yıl करके बताता हूं सबतों जर्उब बात करते हày फुकरा इनसान के दोस्तो वैसे तो फुक्र इंसान की फैملि में सारे मत्तली की यूट्यूपर से सभी लोग यूटूपर है और सभी लोग पैसे कमाते हैं और इनकी फैमिलि में जो भी possibilities ने पूरिन उनकी फैमिली की ही ही ये किसी की एक personal car नहीं है यहाँ पर दोस्तों फुकर इंसान की फैमिली के पास में जो पहली कार है वो है टाटा हेरियर जिसकी प्राइस करीबन मार्केट ने 25 लाक रुपे है वहीं दोस्तों फुकर इंसान की फेमिली के पास में एक लगजरी कार भी हो उस कार का नाम है जेगवार F.Pais और इस कार के प्राइस करीबन 92 लाख रुपीस है यहाँ पर दोस्तों फुकर इंसान की फैमिली के पास में अभी ये दो ही कार का कॉलेक्शन है सुगैस अब हम बात करते हैं L.V. शैदो की कार कॉलेक्शन के बारे में दोस्तों L.V. शैदो की कार कॉलेक्शन में जो पहली कार है उसका नाम है हुंडाई वैरना और इसकी प्रैस करीबन 15 लाक रुपए है L.V. शैदो के पास में जो दूसरी एक और कार है उसका नाम है टोयटा फॉर्चुना लेजेंडर और इसकी प्रैस मार्केट में करीबन 15 लाक रुपए है वह दोस्तो L.V. शैदो के कार कलेक्शन में एक सूपर कार भी है और वो कार है पोर्च कंपनी की पोर्च बोक्स्टर 718 और इसकी प्रैस करीबन 15 लाक रुपए है तो यहाँ पर दोस्तो कार कलेक्शन के मामले में L.V. शैदो मत्तब आगे हैं फुकुरा इंसान से L.V. शैदो के पास में ज्यादा कार कलेक्शन भी है और उनके पास महेंगी कार्स भी है बाकि दोस्तों अगर आपको वीडियो पस्ना आया तो लाइक कर देना और आप लोग किस-किस युटूबर का कार कमपेरिजन कार कलेक्शन देखना चाहते हो तो आप लोग हम इसके बारे में कॉमेंट करके बता देना वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना ऐसे वीडियो स्क्रिचन सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को दबा देना